Infinity x का एक लेटेस्ट अपडेट आ चुका है जो कि 2.8 है और वैसे ये 2.8 का अपडेट बहुत सारे सपोर्टेड डिवाइस के लिए काफ़ी टाइम पहले आया है, लेकिन इस डिवाइस के लिए पर्सनली काफ़ी लेट लतीफ़ आ रहा है, लेकिन कोई मुझे बुरा नहीं लगा क्योंकि यहाँ पे जो कुछ भी देखने को मिलता है ना इस अपडेट के साथ, वो चीज़ यार रियली में काफ़ी कूल है और जब आप इसे यूज करोगे ना तो यार वाह क्या ही बात है, क्योंकि यहाँ पे सारी चीज़ें परफेक्टली काम करती हो, जो कस्टमाइजेशन आपको मिलता है वो बिल्कुल ही नेक्स्ट लेवल का है। तो आज के इस वीडियो को पूरा लास्ट तक वॉच करते रहना और मैं आपको सारा डिटेल देने वाला हूँ कि इसमें क्या क्या चीज़ें देखने को मिलती है, सेफ्टी नेट वगैरह पास है या नहीं, अगर नहीं है तो कैसे आप कर सकते हो विदाउट रूटिंग के, और साथ साथ इसे इंस्टॉल कैसे करना है। बस आपको एंड तक वॉच करना है। वीडियो पसंद आता है तो लाइक कर देना। और अभी इस डिवाइस के लिए हाइपर का एंड्रॉयड 16 अपडेट आ चुका है जिसका वीडियो मैंने दिया है, आपने नहीं देखा है तो देख लो यार, ताकि आपको पता चलेगा कि एंड्रॉयड 16 के साथ हाइपर क्या क्या देने वाला है। यहाँ पे आपका एओडी वगैरह काम करता है, अगर आप यूज करते हो तो फेस अनलॉकिंग वगैरह भी आपको यहाँ पे वर्किंग है। बाकी आप अपने हिसाब से अपने लॉक स्क्रीन को कस्टमाइज कर सकते हो जो कि टोटली आप पे डिपेंड करेगा। यहाँ पे जो कैमरा दिया गया है वो लेटेस्ट वाला है जिसमें आपको कोई दिक्कत नहीं आती है, मजे से यूज कर सकते हो। डायलर हर बार की तरह डिफरेंट आता है जहाँ पे आपको कॉल रिकॉर्डिंग के सारे बेनिफिट्स मिल जाते हैं जो कि आपको प्रॉब्लम नहीं आने वाला। कंट्रोल सेंटर में एक्स्ट्रा मोटिवेशन ऐड कर सकते हो जिसकी वजह से आपको ये सारे एक्स्ट्रा बेनिफिट मिलते हैं, जिसकी वजह से आपने क्या क्या यूज किया, कितना यूज किया, वो चीज़ आपको नजर आती है। बाकी पावर मेनू का जो स्टाइल है वो कुछ इस तरीके से देखने को आपको मिल जाता है। वापस आते हैं सेटिंग के अंदर, तो ये जो सेटिंग का लुक देख रहे हो ना, इसमें अब नए नए यूआई ऐड किए गए हैं, तो अपने हिसाब से सेटिंग के यूआई में बदलाव ला सकते हो ताकि आपको एक अलग सा फील मिल सके एवरी टाइम। बाकी poco f6 के अबाउट के सेशन में चलते हैं तो आपको देखने को मिलता है 2.8 का ऑफिशियल सपोर्ट, जहाँ पे फ़ोन के थोड़े स्पेक्स मिल जाते हैं, हमारे मेंटेनर का नेम, 5 मई का सिक्योरिटी पैच है और कर्नल वगैरह आप यहाँ पे देख सकते हो। बाकी यहाँ पे आपको मिलता है सिस्टम, जहाँ पे जेस्चर्स के ऑप्शन दिए गए हैं, बेसिक वाले सारे ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाते हैं। साथ ही साथ यहाँ पे फाइल ट्रांसफर का पॉपअप आ जाता है जब आप फर्स्ट टाइम सेटअप करते हो उससे पहले ही में कनेक्ट करते टाइम, तो ये चीज़ मुझे यहाँ पे अच्छा लगा। बाकी यहाँ पे डायग्नोसिस का फीचर्स है, सिस्टम अपडेट का आपको फीचर्स मिल जाता है, अनदर यहाँ पे आपको मिलता है security and password, face unlock वगैरह वर्किंग है। यहाँ पे कुछ खास नया एक्स्ट्रा सेटिंग देखने को नहीं मिला, लेकिन हाँ एक रिस्ट्रिक्ट यूएसबी का ऑप्शन है जो कि आपके काम आ सकता है। अनदर बैटरी की बात करें तो यहाँ पे आपको मिलता है स्लीप मोड, आइडियल का ऑप्शन आपको मिल जाता है, चार्जिंग कंट्रोल आपको देखने को मिलेगा। ये प्रोफाइल दिया गया और ये काम करता है। बट यहाँ पे जैसा कि मैंने कुछ और रोम में नोटिस किया था कि यार बूस्ट का ऑप्शन तो दिया गया है चार्जिंग का, लेकिन उतना फास्ट एक्यूरेट चार्ज नहीं हो पाता, क्योंकि यहाँ पे जो ये थर्मल प्रोफाइल ऐड किया जाता है ना, इसकी वजह से मैं भी स्लो चार्जिंग वाली दिक्कतें आती है। और वो चीज़ मैंने यहाँ पे भी नोटिस किया है, क्योंकि जब मैं इसे चार्जिंग पर डाला और चेक किया फुल 90 what के ऊपर, तो आप देख सकते हो 24 मिनट में ओनली ऑन 39% गया है। आप लोग का होगा फ़ोन वार्म हो रखा होगा, तो ऐसा नहीं है। यहाँ पे फुल चार्जिंग का जो पावर सप्लाई है ना वो एक्यूरेट नहीं हो पाता है, जिसकी वजह से दिक्कत आ रही है अभी चार्जिंग से रिलेटेड। लेकिन मुझे लगता है कि आने वाले टाइम में सॉल्व हो जाएगा। तो ये कोई बिग इशू में यहाँ पे नहीं कहने वाला, कोई कंप्लेन नहीं करने वाला। चलो हाँ थोड़ा सा स्लो ही चार्ज होगा, लेकिन हाँ चार्ज तो हो रहा है ना अच्छे तरीके से, सुपर स्लो तो नहीं ना है।
तो इसे आप चाहो तो इग्नोर कर सकते हो, जो कि यहाँ पे ऑप्शन मिलता है, इसका कुछ खास अभी बेनिफिट नहीं है, बट आने वाले टाइम में हो जाएगा। बाकी यहाँ पे वही नॉर्मल से बेसिक से ऑप्शन मिलते हैं। और अगर आप पूछने वाले फ़ॉन्ट्स में कौन सा यूज कर रहा हूँ तो आगे मैं आपको दिखा दूंगा कौन सा फ़ॉन्ट्स मैं अप्लाई कर रखा हूँ, जो कि इसके साथ ही आपको मिलता है। मोड्स के कॉमन से ऑप्शन मिल जाते हैं, यहाँ पे डॉल्बी का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है, क्लियर स्पीकर वगैरह आपको मिल जाता है। यहाँ पे आपको पैटर्न मिल जाता है वाइब्रेट का, हैप्टिक्स वगैरह का, जो कि आप कंट्रोल कर सकते हो। नोटिफिकेशन के अंदर आपको यहाँ पे कूल डाउन का ऑप्शन मिल जाता है, बाकी वही बेसिक से ऑप्शन आपको देखने को मिलेंगे। वॉलपेपर स्टाइल के अंदर यहाँ पे सारे शॉर्टकट्स मिल जाते हैं, जो कि आप चेंज कर सकते हो। और बाकी इसके अलावा अदर भी आपको ऑप्शन मिलते हैं जहाँ से आप इसे बदल सकते हो। तो इससे बेटर है उस जगह से आप चेंज करोगे ना तो ज़्यादा अच्छा आपको यहाँ पे लगने वाला है। बाकी यहाँ पे आपको इसका खुद का कस्टमाइजेशन, जहाँ पे भाई भर भर के फीचर्स दिए गए हैं। ये मोनेट जो कि जब से एंड्रॉयड के अंदर मोनेट इफेक्ट आया ना, जब से कस्टमर में ये देखने को मिला है, वही सिमिलर सी चीज़ें हैं। यहाँ पे आपको क्लॉक का स्टाइल मिल जाता है, जो कि आप कई सारे दिए गए हैं, जो भी आपको रखना है रख सकते हो, अप्लाई कर सकते हो, आपको देखने को मिलेगा लॉक स्क्रीन पे। और बाकी हम बैक की ओर आते हैं तो आपको मिल जाता है इस तरीके से ऑप्शंस वगैरह, विजेट्स के कई सारे ऑप्शन हैं जो कि आपने ईवो में भी यूज कर रखा होगा। बस इस तरीके से टाइप करना है और इतने सारे शॉर्टकट है जो कि आप चाहो अप्लाई कर सकते हो। वेदर के ऑप्शन आपको मिल जाता है, साथ साथ यहाँ पे डेफ्ट वॉलपेपर दिया गया है, वर्किंग रहता है। कीवेस को आप सिक्योर कर सकते हो, कैरियर नेम वगैरह आप डाल सकते हो। यहाँ पे एनिमेशन वगैरह है ऑफ का, यहाँ पे इक्वाइजर है और यहाँ पे U D F P S भी दिया गया है, जिसके अलग अलग स्टाइल दिए गए और यहाँ पे अलग अलग ऑप्शन भी ऐड किए गए एनिमी वगैरह के। तो जो भी आपको चाहिए वो आप यहाँ पे सेट कर सकते हो और ये काम करते हैं। बाकी यहाँ पे इस तरीके से अनलॉकिंग का जो स्टाइल एनिमेशन है वो भी आप सेट कर सकते हो। जैसे देखो यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा होगा, जब मैं टाइप करूँगा तो यहाँ पे एक अलग सा एनिमेशन आपको देखने को मिलेगा। तो जो भी आप यहाँ पे रखोगे वो आपको यहाँ पे दिखाई देगा। तो ये चीज़ें है। बट यहाँ पे एनिमेशन सम टाइम मुझे नोटिस नहीं होता है कि दिख रहा है या नहीं दिख रहा है। जैसे कि आप देखोगे यहाँ पे एनिमेशन का कुछ अता पता नहीं लगता, लेकिन हाँ यहाँ पे जो भी आपके शॉर्टकट्स आइकन है ये आपको दिखाई देते हैं। बाकी फिंगरप्रिंट नोटिफिकेशन वगैरह के ऑप्शन मिल जाता है, पॉकेट मोड आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है जो कि आप यूज कर सकते हो। यहाँ पे वॉलपेपर एक्सेस कर देता है। साथ साथ यहाँ पे आपको मिलता है थीम्ड, जहाँ पे ये ऑप्शन परफेक्टली काम करता है, जो कि क्योंकि ईवो रोम में मोस्टली मुझे बग देखने को मिला है। जब भी मैं यहाँ पे चेंज करता हूँ तो यहाँ पे यूआई रीस्टार्ट नहीं होता है ईवो के अंदर, जबकि यहाँ पे ये काम करता है। और अगर आपने ब्लर अप्लाई कर रखा है ना तो आपको ब्लर देखने को मिलता है अच्छे तरीके से। तो यहाँ पे ये चीज़ मुझे अच्छी लगी कि बाकी की तरह यहाँ पे इशू नहीं करके देता ये, तो ये चीज़ सही है। बाकी आप है जो यहाँ पे आइकन वगैरह चेंज कर सकते हो, जो कि कुछ इस स्टाइल में आपको देखने को मिलता है। और यहाँ पे कई सारे फॉन्ट्स दिए गए हैं, तो इन्हीं में से मैं एक फॉन्ट्स यूज कर रहा हूँ। तो जो भी आपको यहाँ पे अच्छा लगता है सेलेक्ट करके अप्लाई करके देख सकते हो कौन सा फॉन्ट आपको पसंद आया है। और ये है हमारा सेटिंग का स्टाइल, जिनमें से मैं अभी फिलहाल ये वाला यूज कर रहा हूँ जो कि आप देख पा रहे हो। इनमें से जो भी आप यहाँ पे यूज करोगे उसके हिसाब से आपको जो सेटिंग का यूजर इंटरफेस देखने को मिलेगा, जो कि यहाँ पे 2.6 और 7 के अपडेट में ये नहीं था, 2.8 के अपडेट में ये ऐड हुआ है। तो ये चीज़ मुझे अच्छा लगा कि सेटिंग का यूआई अपने हिसाब से बदल सकते हो। अब देख सकते हो यहाँ पे चेंज हो चुका है, डिफरेंट टाइप का आ गया है, जबकि पहले हमें थोड़ा कलरफुल देखने को मिल रहा था। तो ये चीज़ आप यहाँ से अपने हिसाब से जो भी रखना है वैसा बदलो। आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से आ चुका है, तो अपने हिसाब से आप बदलते रहना, जो भी मज़ा आता है उसके हिसाब से आप चेंज करते रहना।
बाकी यहाँ पे आपको देखने को मिलता है signal icon, wifi icon, volume colour style दिए गए हैं, डेटा यूजेज वगैरह है, नेप बार वगैरह है और वॉल्यूम को मैंने यहाँ पे चेंज कर रखा है। यहाँ पे बूट एनिमेशन के भी अलग अलग ऑप्शन मिल जाते हैं, लेकिन यहाँ पे सिर्फ दो है, जबकि पहले यहाँ पे I think तीन चार देखने को मिलते थे। तो 2.8 के साथ यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ दो ही रखा गया है, तो इससे मुझे कोई खास दिक्कत भी नहीं है। स्टेटस बार के अंदर यहाँ पे क्लॉक के कस्टमाइजेशन मिल जाते हैं, बैकग्राउंड चिप आपको मिल जाता है, four G icon, Asus five G inductor वगैरह आपको मिल जाता है, कलर का ऑप्शन मिल जाता है, नोटिफिकेशन काउंटर का ऑप्शन आपको मिलता है और पैडिंग कंट्रोल भी आपको देखने को यहाँ पे मिल जाता है। बाकी क्यूएस के अंदर आपको मिल जाता है डेटा यूजेज, डुअल टोन का ऑप्शन आपको मिल जाता है। यहाँ पे आपको देखने को मिलता है कॉम्पैक्ट क्यूएस मीडिया का ऑप्शन है, रीपर है, यहाँ पे क्लॉक स्टाइल आप चेंज कर सकते हो, हेडर इमेज वगैरह जो कि मैंने सेट नहीं कर रखा है बट आप सेट कर सकते हो। बाकी यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है यहाँ पे थीम इतने सारे, जिनमें से मैं एक साइबर पंक यूज कर रहा हूँ। ब्राइटनेस स्लाइडर आपको ऑप्शन मिल जाता है और यहाँ पे कैसा आपका लुक होना चाहिए स्लाइडर का, जिनमें से मैं एक पतला वाला यहाँ पे यूज कर रहा हूँ, तो आप इनमें से जो भी चाहो वो यूज कर सकते हो। बाकी यहाँ पे हैप्टिक्स वगैरह है, ऑटो ब्राइटनेस का साइन है, उसका परसेंटेज भी है जो कि आप यहाँ पे ऐड कर सकते हो। बाकी हम बैक की ओर चलते हैं तो आपको देखने को मिलता है एओडी कस्टमाइजेशन, जो कि ऑलवेज ऑन अगर आप यूज करते हो तो यूज करो, अदरवाइज इग्नोर करो। बाकी वॉल्यूम बैकअप, आंसर कॉल, यहाँ पे परसेंटेज वगैरह वॉल्यूम का है, साथ साथ लेफ्ट या राइट रखना है। पावर मेनू पे आपको क्या क्या रखना है वो आप सेट कर सकते हो। और साथ साथ यहाँ पे hands up, compact, ongoing, call vibrate जो कि डायलर में भी आपको मिलता है और एज लाइट भी आपको यहाँ पे मिल जाता है। रही बात यहाँ पे मिसलेनियस, तो यहाँ पे एक चीज़ है जो कि आपको ध्यान देना है जिससे आप अपने डिवाइस को सर्टिफाइड कर पाओगे। जैसे कि यहाँ पे ये सारे ऑप्शन मिलते हैं जो कि पहले भी थे, इनका आप बेनिफिट ले सकते हो, जैसे कि नो स्टोरेज रिस्ट्रिक्शन वगैरह और बाकी अदर का। यहाँ पे हाइड ऐप है, डेवलपर स्टेटस हाइड करने का ऑप्शन है और यहाँ पे स्पूफ के ऑप्शन मिल जाते हैं, जहाँ पे आपको दिखाई देता है इनेबल स्पूफ ऑप्शन वगैरह का ऑप्शन है। यहाँ पे गूगल ऐप से रिलेटेड है, गेमिंग से रिलेटेड है, ये आपका मे बी ऑफ रहेगा, इसे आप ऑन कर लेना। और यहाँ पे जो अपडेट का ऑप्शन है इस पर एक बार क्लिक कर देना। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करोगे आपका डिवाइस एक बार रिबूट के लिए पूछेगा। जैसे आप अपने डिवाइस को रिबूट करते हो ना, आपका डिवाइस जो सर्टिफाइड पहले नहीं रहेगा, लेकिन उसके बाद हो जाएगा। मैं आपको दिखाता हूँ। तो अभी फिलहाल मैं चेक करूंगा। तो ये दोनों थर्ड वाला अभी के टाइम पे पास नहीं हो रहा है, आप मॉड्यूल से भी डालोगे तो पास नहीं हो रहा है क्योंकि गूगल बार बार इसे ब्लॉक कर रहा है। लेकिन ये दोनों आपके पास हो जाते हैं और जब आप इसे फर्स्ट टाइम फ्लैश करोगे तो आपको ये फेल देखने को मिलता है। जैसा कि मैं आपको दिखाता हूँ किधर गया। I think मैंने भाई स्क्रीनशॉट ही नहीं लिया, लेकिन हाँ फर्स्ट टाइम ही आपका फेल रहता है। लेकिन आप जैसे ही यहाँ पे सेटिंग स्पूफ वाला यूज कर लेते हो आपका डिवाइस सर्टिफाइड हो जाएगा और बैंकिंग ऐप वगैरह आप यूज कर पाओगे। तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ दी गई है जिसका हेल्प से आप खुद से इसे फिक्स कर सकते हो। तो ये सबसे बड़ा एडवांटेज मुझे यहाँ पे लगा है इस रूम का। बाकी हमारे सारे टीम मेंटेनर के डिटेल आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। तो कस्टमाइजेशन तो यार भर भर के दिया गया है जो कि आपको पसंद आएगा। और कॉल रिकॉर्डिंग का एक और एप्लीकेशन दिया गया है बी सी आर, बट इसकी नीड आपको नहीं पड़ने वाले क्योंकि ऑलरेडी डायलर में ही ये बेनिफिट आपको मिल जाता है। बाकी यहाँ पे ड्यूल ऐप्स वगैरह यूज कर सकते हो, लॉक वाला भी आप यहाँ पे यूज कर पाओगे। जैसे कि यहाँ पे देखो कि मैंने लॉक कर रखा है तो ये लॉक एप्लीकेशन वगैरह भी आपके वर्किंग रहते हैं तो इसमें आपको दिक्कत नहीं आती। कि आपको देखने को मिलता है ऐप्स के अंदर और साथ साथ यहाँ पे गेम बार वगैरह भी दिया गया है जो कि लेटेस्ट वाला यूज किया गया है, तो इसका भी बेनिफिट आप यहाँ पे ले पाओगे। अब रही बात की परफॉर्मेंस क्या निकल के आता है इस रोम का, तो वो हम यहाँ पे देख लेते हैं। और रियली में टच मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया है क्योंकि यहाँ पे टच रिस्पॉन्स काफ़ी बेटर फील होता है जब आप इस रोम को डालोगे। यहाँ पे मैंने इसका जी एफ वाला वर्जन यूज किया है, वनीला नहीं मैं रिकमेंडेड करूँगा जी एफ वाला यूज करना, क्योंकि यहाँ पे सिर्फ एक प्ले स्टोर एक्स्ट्रा ऐड रहता है, बाकी फालतू के एप्लीकेशन नहीं रहते हैं, तो अपने नीड के हिसाब से आप डाल पाओगे। बाकी चार्जिंग मैंने किया तो तीन मिनट में सात परसेंट और यहाँ पे ट्वेंटी फोर मिनट थर्टी नाइन, जो कि मैंने बताया ना कि हल्का स्लो है, थोड़ा और इंप्रूव होने की ज़रूरत है, फिक्स होने की ज़रूरत है। इसके बाद कैमरा वगैरह मैंने चेक किया और ये वीडियो जिसका मैंने बात कर रहा था आप देख लेना, नहीं देखे हो तो। और ये है डिवाइस सर्टिफिकेशन का, बट इसमें आपको बाय डिफॉल्ट पास हो जाता है, बस सेटिंग को ऑन ऑफ करना है, आपका काम बन जाएगा। अनदर यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है हमारा अन टू फर्स्ट डे का, जो कि डाउन साइड है, बट जैसे मैं सेकंड डे से रन करता हूँ ना, जब रोम थोड़ा स्टेबल होता है, तो यहाँ पे आप देखो इंप्रूवमेंट दिखाई देता है और हीटिंग भी अंडर कंट्रोल है, जो कि ओनली वन फोर्टी टू गया है, जो कि नॉर्मली ये डिवाइस फिफ्टी तक आसानी से टच कर जाता है, बट वो चीज़ यहाँ पे देखने को नहीं मिलता। साथ साथ गीकबेंच काफ़ी अच्छा खासा रहता है, तो इसमें भी मुझे कोई दिक्कत नहीं आई है। बैटरी ड्रॉप की बात करें तो यहाँ पे 84 के बाद मॉर्निंग में आता है 82, जहाँ पे ओनली वन टू परसेंट का बैटरी ड्रॉप है एट आवर्स फिफ्टी सिक्स मिनट के अंदर, जो कि काफ़ी अच्छा खासा है। साथ साथ नॉर्मल सीपीयू टोटल तो काफ़ी बेकार सा दिखाई दे रहा है आपको, लेकिन जैसे आप इसका प्रोफाइल यूज करते हो थर्मल प्रोफाइल, और वहाँ से आप उसे बूस्ट कर देते हो तो आपको देखने को मिलता है चार लाख सोलह हज़ार मैक्स और मिनिमम यहाँ पे तीन लाख अठहत्तर हज़ार, जो कि काफ़ी अच्छा है। लेकिन कुछ लोग कमेंट करते हैं भाई ये कैसे करते हो, तो मैं आपको बता देता हूँ जो लोग न्यू है जिनको आइडिया नहीं है। तो बस सिंपल आपको आना है बैटरी के अंदर, यहाँ पे आना है और जो भी एप्लीकेशन के अंदर आपको पावर चाहिए, चाहे वो गेमिंग हो या कोई अदर, तो यहाँ पे आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा। आप इसे गेमिंग के ऊपर डाल दो और रन करने लग जाओ। लेकिन आपको गेमिंग पे अच्छा नहीं लग रहा तो इस तरीके से चेंज कर दो। यहाँ पे अलग अलग ऑप्शन मिलते हैं और हर एक ऑप्शन के हिसाब से डिफरेंट डिफरेंट परफॉर्मेंस आपको देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे मैंने जो रन किया है हमारा सीपीयू, मैं आपको दिखाया था सेटिंग, वो है बेंचमार्क के ऊपर, लेकिन आप इसे गेमिंग पे भी डाल के चेक कर सकते हो, गेमिंग पे भी आपको थोड़ा डिफरेंट स्कोर देखने को मिलेगा। तो जहाँ पे आपको बेटर रिजल्ट दिखाई देगा वो सेट कर लो अपने गेमिंग के लिए, उसके बाद आप यूज कर लो। आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा। तो ये चीज़ आपको यहाँ पे दिखाई देती है। बाकी फोटोज वगैरह यहाँ पे हमारा वर्किंग है और यहाँ पे आपको गेमिंग के अंदर एक्स्ट्रा सेटिंग अनलॉक मिल जाता है, फोटो स्टोरेज भी आपको अनलॉक मिल जाता है, तो उसमें भी आपको दिक्कत नहीं आएगा। तो यही टोटल चीज़ें थी इस ओएस से रिलेटेड। और हाँ, ये मेरे तरफ से रिकमेंडेड भी होने वाला है क्योंकि रोम मुझे पसंद आया है पर्सनली। आगे जो मोस्टली है जो आपको एचडीआर का इशू देखने को मिल जाता था इस poco f6 के अंदर, वो भी यहाँ पे काफ़ी हद तक रिड्यूस हुआ है। जैसा कि मैं आपको अगर दिखाऊं, फोटो ऐप के अंदर ज़्यादा जाता हूँ और एडिट के ऑप्शन पे जाता हूँ तो यहाँ पे नॉर्मल है, लेकिन मैं रिसेंट पे जाऊँगा तो यहाँ पे एचडीआर एक्टिवेट हो गया है। लेकिन यहाँ पे जो फ्लिकर वगैरह का ऑप्शन आता था ना, वो चीज़ आपको यहाँ पे देखने को नहीं मिलता, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो। बस हल्का फुल्का कभी कभी आपको नज़र आता है, जो कि पहले बहुत ज़्यादा था, तो ये काफ़ी हद तक रिड्यूस हुआ है, जो कि आपको इरिटेट नहीं करने वाला। तो यही सारी डिटेल थी। आई होप कि आपको पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक कर देना। और रही बात इसे इंस्टॉल कैसे करना है, तो मैं इंस्टॉलेशन गाइड ऐड कर दे रहा हूँ, जिसे फॉलो करके आप इसे ईजिली इंस्टॉल कर पाओगे अपने फ़ोन के अंदर। तो मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, बाय। आपको इंस्टॉलेशन गाइड फॉलो करना है। पहले आपको अपने फोन को ऑफ कर लेना है, power button and volume down को लॉन्ग प्रेस करके आपको फास्टबूट मोड ऑन कर लेना है। अब वर्किंग डेटा केबल का यूज करते हुए पीसी से कनेक्ट, इसी पे आप इस टूल का यूज कर सकते हो जो कि वन टाइम में रिकवरी इंस्टॉल करके दे देता है। मैंने डेडिकेटेड वीडियो दे रखा है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। यहाँ पे इंस्टॉल हो गया बस सिंगल क्लिक पे, और अब हमारा फोन है जो रिकवरी में ऑन हो जाएगा। रिकवरी जैसे ही ऑन होता है सबसे पहले आपको यहाँ पे फैक्ट्री रीसेट कर लेना है। वॉल्यूम अप डाउन का यूज करते हुए आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हो। पावर बटन से आपका ओके का काम करेगा। फैक्ट्री रीसेट हो जाने के बाद आपको बैक आना है, अप्लाई अपडेट पे जाना है और यहाँ पे एडीबी साइड लोड कर देना है। जहाँ पे भी आपने रोम रख रखा है उसे मूव कर लेना एडीबी प्लेटफॉर्म टूल में और सीएमडी कमांड ओपन कर लेना, जो कि मैंने यहाँ पे कर लिया है। अब यहाँ पे हम डालेंगे ADB side load. ADB side load डालने के बाद आपको यहाँ पे रोम को ड्रैग एंड ड्रॉप कर देना है। अगर एफ डब्ल्यू रिक्वायर्ड है तो पहले एफ डब्ल्यू को ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे, वो फ्लैश हो जाने के बाद दोबारा एडीबी साइड लोड करके हम यहाँ पे रोम को ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे सेम इसी तरीके से, और इंटर पे क्लिक करेंगे। विद इन फाइव मिनट आपका रोम सक्सेसफुली फ्लैश हो जाएगा और यहाँ पे रिकवरी पे एक ऑप्शन आएगा यस और नो का। जैसे कि आप देख सकते हो तो यहाँ पे स्टार्टिंग पे फर्स्ट टाइम आपको यस कर देना है और पावर बटन प्रेस कर देना है। अब यहाँ पे आपका रिकवरी दोबारा री ओपन होगा और अगर आप कोई ऐसा रोम फ्लैश करो जिसमें बाय डिफॉल्ट रिकवरी दिया गया है तो आपका रिकवरी रिप्लेस हो सकता है। दोबारा आपको सेम अप्लाई अपडेट पे जाना है, इंस्टॉल के ऊपर एडीबी साइड लोड कर देना है और फिर से आपको सेम रोम को फ्लैश करना है। यहाँ पे मैंने एडीबी साइड लोड डाला और सेम रोम को मैं फिर से यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप कर दूंगा और इंटर पे क्लिक। अब सेकेंड टाइम रोम जैसे ही कंप्लीट फ्लैश होगा आपको फिर से जो यस और नो का साइन देखने को मिलेगा। तो इस टाइम आपको जो नो पे क्लिक कर देना है, अगर आता है तो, अगर नहीं आता तो कोई बात नहीं। अब यहाँ पे फाइनल आपको जो फैक्ट्री रीसेट करना है once again two time flashing के बाद, और फॉर्मेट डेटा करते ही आपको फिर से सिस्टम रिबूट कर देना है। अब आपने जो भी रोम को फ्लैश किया है इस मेथड से उसका बूट एनिमेशन आ जाएगा और आपका ओएस बूट कर जाएगा। तो I hope कि आपको समझ में आ गया है पूरा प्रोसेस कि कैसे हम एडीबी साइडलोड से रोम को फ्लैश कर सकते हैं इजीली और वन टाइम में बूट करा सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो यार लाइक कर देना, चैनल पे नहीं तो सब्सक्राइब कर देना और सेम गाइड फॉलो करते हुए आप अपने रोम को फ्लैश कर सकते हो अपने डिवाइस के अंदर। So thanks for watching, tata, bye bye.